देश में काफी राज्यों में कोरोना के मामलों में तेजी देखी जा रही है तो काफी राज्यों में मामले तेजी से घट रहे हैं। आइए जानते हैं आज 5 नवंबर 2021 को आपके राज्य में पिछले 24 घंटे में कितने केस मिले। नंबर एक, गुजरात में पिछले 24 घंटे में 29 नए मामले, मौतें कोई भी नहीं, 19 रिकवरी दर्ज की गई हैं, सक्रिय मामले 209 हैं। नंबर दो, पश्चिम बंगाल में कोरोना वायरस के 919 नए मामले सामने आए हैं, आठ सौ उन्यासी रिकवरी हुई हैं और 14 लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामलों की कुल संख्या आठ हजार एक सौ बावन है। नंबर तीन, पंजाब में पिछले 24 घंटे में 32 नए covid-19 मामले, 19 रिकवरी और एक मौत दर्ज की गई है। सक्रिय मामले 240 हैं। नंबर चार, हरियाणा में आज सात नए मामले सामने आए हैं, 16 रिकवरी और कोई भी मौत दर्ज नहीं की गई है। सक्रिय मामले 119 हैं। नंबर पांच, तेलंगाना में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के एक सौ छप्पन नए मामले सामने आए हैं, एक सौ पैंतीस रिकवरी हुई है, एक लोगों की मृत्यु हुई है। सक्रिय मामले तीन हजार नौ सौ तिरपन हैं। नंबर छह, आसाम में कोरोना वायरस के दो सौ छिहत्तर नए मामले सामने आए हैं, तीन सौ पैंसठ रिकवरी, चार लोगों की कोरोना से मौत। राज्य में सक्रिय मामलों का आंकड़ा तीन हजार छह सौ उनतालीस है। नंबर सात, कर्नाटक में आज कोरोना वायरस के दो सौ चौवन नए मामले सामने आए हैं, तीन सौ सोलह मरीज ठीक हुए हैं, दो लोगों की मौत दर्ज की गई है। राज्य में कुल सक्रिय मामले आठ हजार तीन सौ पैंतीस हैं। नंबर आठ, उत्तराखंड में पिछले चौबीस घंटे में सात नए कोरोना के मामले, नौ रिकवरी दर्ज की गई हैं। इस दौरान कोई भी मौत नहीं हुई है। सक्रिय मामलों की कुल संख्या एक सौ उनचास है। नंबर नौ, तमिलनाडु में आज कोरोना के नौ सौ बासठ नए मामले सामने आए हैं, एक हजार अठहत्तर मरीज डिस्चार्ज हुए हैं, उन्नीस लोगों की मौत हुई है। तमिलनाडु में कोविड के सक्रिय मामले ग्यारह हजार बारह हैं। नंबर दस, पौंडीचेरी में आज उनतीस नए कोरोना के मामले, कोई भी मौत नहीं और अट्ठावन रिकवरी दर्ज की गई है। सक्रिय मामलों की संख्या तीन सौ उनसठ है। नंबर ग्यारह, गोवा में कोरोना के अड़तीस नए मामले सामने आए हैं और कोरोना से तैंतीस लोग ठीक हुए हैं, कोई भी मौत नहीं हुई है। सक्रिय मामले तीन सौ बीस हैं। नंबर बारह, आंध्र प्रदेश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना संक्रमण के तीन सौ छब्बीस नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान चार सौ छियासठ लोग डिस्चार्ज हुए हैं, चार लोगों की मृत्यु। सक्रिय मामलों की कुल संख्या तीन हजार आठ सौ अट्ठानबे है। नंबर तेरह, राजस्थान में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना संक्रमण के आठ नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान एक लोग डिस्चार्ज हुए हैं, कोई भी मृत्यु दर्ज नहीं की गई है। सक्रिय मामले सैंतालीस रह गए हैं। नंबर चौदह, केरल में कोरोना संक्रमण के सात हजार तीन सौ बारह नए मामले सामने आए हैं, आठ हजार चार सौ चौरासी रिकवरी हुई है, तीन सौ बासठ मौतें हुई हैं। सक्रिय मामलों की कुल संख्या तिहत्तर हजार छह सौ अट्ठानबे है। नंबर पंद्रह, मध्य प्रदेश में पिछले चौबीस घंटे में छह नए कोरोना संक्रमण के मामले आए हैं, मौतें कोई भी नहीं हुई हैं, सात ठीक हुए हैं, सक्रिय मामले एक सौ बीस हैं। नंबर सोलह, झारखंड में कोरोना संक्रमण के बीस नए मामले सामने आए हैं, नौ लोग कोरोना से ठीक हुए हैं और कोरोना से कोई भी मौत नहीं हुई है। सक्रिय मामले एक सौ पंद्रह हैं। नंबर सत्रह, हिमाचल प्रदेश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना संक्रमण के एक सौ अड़तीस नए मामले सामने आए हैं, सत्तर लोग डिस्चार्ज हुए हैं, चार लोगों की मौत हुई है। सक्रिय मामलों की कुल संख्या एक हजार आठ सौ साठ है। नंबर अठारह, Manipur में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के सत्तावन नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान छप्पन लोग डिस्चार्ज हुए हैं, एक लोगों की मृत्यु दर्ज की गई। सक्रिय मामले सात सौ चार हैं। नंबर उन्नीस, Bihar में पिछले चौबीस घंटे में सात नए कोरोना संक्रमण के मामले सामने आए हैं, आठ लोग कोरोना से ठीक हुए हैं। इस दौरान कोई भी मृत्यु दर्ज नहीं की गई। सक्रिय मामले चौवालीस हैं।
नंबर 20, उड़ीसा में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 322 नए मामले सामने हैं। इस दौरान आठ सौ सत्तावन लोग डिस्चार्ज हुए हैं, तीन लोगों की मृत्यु दर्ज की गई। सक्रिय मामले तीन हजार छह सौ सैंतीस हैं। नंबर 21, त्रिपुरा में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 17 नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान 14 लोग डिस्चार्ज हुए हैं, कोई भी मृत्यु दर्ज नहीं की गई है। सक्रिय मामले एक सौ तिरपन हैं। नंबर 22, महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के एक हजार एक सौ तिरानबे नए मामले सामने आए हैं। एक हजार पाँच सौ उन्नीस रिकवरी हुई है। उनतालीस लोगों की कोरोना से मौत हुई है। सक्रिय मामले अठारह हजार सात सौ पैंतालीस हैं। नंबर 23, उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोविड नाइन्टीन के छह नए मामले सामने आए हैं। दो लोग डिस्चार्ज हुए। एक्टिव मामलों की कुल संख्या 105 है। नंबर 24, राजधानी दिल्ली में पिछले 24 घंटे में इकतालीस नए कोरोना के मामले सामने आए हैं। तीस रिकवरी और कोरोना से किसी की मौत नहीं हुई। सक्रिय मामलों की संख्या 320 है। नंबर 25, अरुणाचल प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के सात नए मामले सामने हैं। इस दौरान चार लोग डिस्चार्ज हुए हैं, कोई भी मृत्यु दर्ज नहीं की गई। सक्रिय मामले पचासी हैं। नंबर 26, छत्तीसगढ़ में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 25 नए मामले सामने हैं। इस दौरान 27 लोग डिस्चार्ज हुए हैं, तीन लोगों की मृत्यु दर्ज की गई। सक्रिय मामले 290 हैं। नंबर 27, जम्मू कश्मीर में आज निन्यानवे कोरोना के मामले, उनहत्तर रिकवरी और कोई भी मौत दर्ज नहीं की गई। केंद्र शासित प्रदेश में सक्रिय मामलों की कुल संख्या नौ सौ छियालीस है। नंबर 28, मेघालय में कोरोना संक्रमण के 22 नए मामले सामने हैं। इस दौरान तिरपन लोग डिस्चार्ज हुए, कोई भी मृत्यु दर्ज नहीं की गई। सक्रिय मामले तीन सौ इक्यासी है। नंबर 29, मिजोरम में कोरोना संक्रमण के 526 नए मामले सामने हैं। इस दौरान 417 लोग डिस्चार्ज हुए हैं, एक लोगों की मृत्यु दर्ज की गई। सक्रिय मामले छह हजार चार सौ तैंतीस हैं। तो ये थे आपके राज्यों के 24 घंटे की कोरोना केस रिपोर्ट। इसके अलावा भी किसी और राज्य की आपको CoronaUpdate चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं।